Hey hi everyone, welcome back to my channel meenus life. <laughs> दो दिन के बाद क्यों थी, थी क्योंकि थी तीज, और तीज में तीज का व्लॉग जाएगा आपको आज ही मिल जाएगा शायद, या फिर कल मिलेगा आपको, तो कंफर्म नहीं हो, जब मैं एडिट कर लूँगी तो मैं दे दूँगी। तो तीज थी, मैं तीज में बिज़ी थी इसलिए reaction वगैरह मैं नहीं दे रही थी। तो आज बात कर लेते हैं, अभी जो अचानक आ, मतलब एक खबर मेरे सामने आई है कि देखते तो मैं सबको हुई सबको ही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे मेरी एक subscriber ने मैसेज किया कि दीदी इन पर वीडियो बनाओ और ऐसी ऐसी बात है। उन्होंने सारी, मेरी subscriber ने ही मुझे सारी बात बताई और नाम मैं उनका नहीं लूँगी क्योंकि मैंने उनसे पूछा नहीं कि मैं उनका नाम ले सकती हूँ या नहीं ले सकती हूँ, ये मैंने उनसे पूछा नहीं है, इसलिए मैं उनका नाम नहीं लूँगी। नेक्स्ट कभी जब वो मुझे कुछ एडवाइस करेंगी तो मैं उनसे पूछ लूँगी, अगर वो कहेंगी तो मैं उनका नाम ज़रूर ले लूँगी, बट आज मैं नहीं ले सकती क्योंकि मैंने उनसे पूछा नहीं है। तो सबसे बड़ी बात, पहली बात ये है कि ये जो चाय वाली दीदी हैं, पहाड़ों वाली चाय वाली जो दीदी हैं, इन्होंने अपने चैनल का नाम पहले तो इनका इंडियन यूट्यूबर करके था, उसके बाद इन्होंने चाय की दीवानी अपना नाम रख लिया। तो मैडम और इतनी खुश है, इतनी खुश है, अपना इनका छः महीने से एक ही बोरिंग टॉपिक चल रहा है, वेट लॉस। कभी-कभी बीच में मैं इनको देख लिया करती थी, बट छः महीने से जो लगातार एक ही टॉपिक को घसीटेगा उसको कौन देखेगा, इसलिए नहीं, बहुत बोरिंग व्लॉग्स होते हैं इनके, इसलिए कोई नहीं देखता। ठीक है, फेस पे ग्लो अच्छा आया है, वॉक करने से ग्लो आता है, मैं भी बताऊंगी कैसे आता है, बट इतना ज़्यादा वॉक नहीं करना चाहिए। इन्होंने क्या करा है, ये जो छः महीने से लगातार वॉक और डाइट वगैरह कर रही हैं और ये बार बार अपने सब्सक्राइबर्स को कहती हैं कि आप वॉक करिए, आप वॉक करिए, वॉक करते हुए और डाइट के, अपनी डाइट का, एक्सरसाइज का वीडियो मुझे बनाकर भेजिए, मैं अपनी इंस्टा स्टोरी में आपको टैग करूँगी। तो एक बड़े यूट्यूबर जिसके पाँच लाख के करीब subscriber हैं, उस यूट्यूबर के इंस्टा स्टोरी में टैग होने के लिए लोग इनको देखकर वॉक कर रहे हैं और वीडियो इनके स्टोरी में वीडियो टैग होने के लिए वीडियो बना बना कर भेज रहे हैं, जो कि ये लालच दे रही हैं। इससे इनके सोशल मीडिया यानी इंस्टाग्राम भी अकाउंट ग्रो होगा और यूट्यूब जो हो रहा है सो हो रहा ही है। इनका अपना स्वार्थ है, ठीक है, इनका अपना स्वार्थ है। लेकिन इन्होंने अपने स्वार्थ में एक इनके subscriber जो कि इनको बहुत ज़्यादा फॉलो करती थी, ब्लाइंडली फॉलो करती थी, उन्होंने इनके कहे अनुसार घी तेल वगैरह सब कुछ छोड़ दिया और छोड़कर उसके बाद फिर कंटिन्यू वॉक वगैरह करती रही, बहुत ज़्यादा ज़्यादा वॉक करती थी। एक दिन दो दिन पहले उन्होंने वॉक करना इतना, मतलब उन्होंने इतना ज़्यादा वॉक किया और स्ट्रेस में थी कि क्या थी, उन्हें हार्ट अटैक हो गया। अब वो नहीं रही, अब वो नहीं रही, वॉक के दौरान ही उन्हें हार्ट अटैक आया। मैंने थंबनेल में दो कमेंट्स लगाए हैं, आप लोग पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा और स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसके बाद उसे पढ़िएगा कि किस तरह से उन्हें लिखा गया है। और इन इस इस मतलब टॉपिक से रिलेटेड जब उनके चैनल पर कमेंट आ रहा है तो उन्होंने बंद कर, कल जो उन्होंने वीडियो डाली उस पर तो कमेंट ठीक है, लेकिन परसों की वीडियो की इन्होंने कमेंट ऑफ कर दिया क्योंकि इन्हें बहुत नेगेटिव कमेंट आए थे। और कल वाली वीडियो में भी जो कमेंट्स आ रहे हैं ये फटाफट फटाफट डिलीट करती जा रही हैं।
तो सबसे पहले ये बताइए कि आप तो ना सर्टिफाइड डाइटिशियन हैं, ना न्यूट्रिशनिस्ट हैं, कुछ भी नहीं है आप, फिर आप किस तरह से लोगों को एडवाइस कर रही हैं? सबकी अपनी अपनी बॉडी होती है, सबकी बॉडी का स्ट्रेंथ अलग अलग होता है, सबकी बॉडी की कैपेसिटी अलग होती है, हर कोई आपके जैसा नहीं हो सकता है, नहीं कर सकता है। और उसके बाद किस तरह से आप एडवाइस कर रही हैं? आप अपने आप को बहुत बड़ी तुर्रम खान समझ रही हैं जो, तो आपको इतना पता होना चाहिए। आप जब डाइट प्लान बताती हैं कि मैंने ये बनाया, ये खाया, वो किया, आप एक बात बताइए, आप किसी को भी बताती हैं तो आप ये बताती हैं कि अगर किसी की हाइट इतनी है और वेट इतना है तो उसको इतना पोर्शन लेना चाहिए, प्रोटीन इतना, कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, इतना न्यूट्रिशन लेना चाहिए। क्या आप कभी किसी को ये चीज़ बताती हैं? आप नहीं बताती हैं। क्यों? क्योंकि आपको खुद को नहीं पता है। आप अपना कम से कम बता दीजिए कि आपकी हाइट कितनी है, आपकी बॉडी कितनी है, आपको पर डे कितना प्रोटीन लेना चाहिए, पर डे कितना कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, पर डे टोटल न्यूट्रिशन कितना लेना चाहिए, आपको पानी का इंटेक कितना करना चाहिए, आप ये बताइए। अगर सिर्फ आप अपना ही बता दीजिए, हो सकता है आप अपना किसी ये से देख के पूछ लेंगे, लेकिन फिर भी आप किसी को ये सजेशन नहीं देती हैं। जब भी, भी कोई भी वेट लॉस का प्रोग्राम शुरू करता है तो ठीक है सेवेंटी परसेंट डाइट का हाथ होता है, पर जो डाइटिशियंस वगैरह होते हैं, सर्टिफाइड डाइटिशियन या फिटनेस ट्रेन ट्रेनर्स जो होते हैं, जिन्होंने कोर्स किया होता है, वो इंसान के हाइट और बॉडी के अनुसार बताते हैं उन्हें डाइट वगैरह। पहली बात। दूसरी बात, मैं आज से तीन साल पहले, कोविड के पहले मैं जिम जाया करती थी। मैं भी बहुत अच्छे से जिम फॉलो किया करती थी। जो मेरे जिम के गुरु हैं हमारे सर, वो जो बताते थे, उनसे जब भी मैं डाइट के लिए बोलती थी, उन्होंने कभी भी ये नहीं बोला ये छोड़ दो, वो छोड़ दो, वो छोड़ दो, उन्होंने कभी नहीं बोला। उन्होंने हमेशा बोला सब कुछ खाओ, सब कुछ, कोई चीज़ ऐसा नहीं है जो तुम्हें नहीं खाना, जो तुम खाती हो, जो तुम्हारा मील है वो तुमको खाना है, छोटे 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 पोर्शन में खाना है, ये भरपेट पूरा मतलब पूरा थाली भर के ऐसे नहीं खा लेना है, छोटे छोटे पोर्शन में खाना, पानी पीना, तेल थोड़ा सा घटा देना, तेल और घी ज़रूर खाना। वो उन वो नेशनल खेले हुए हैं, वो एक सर्टिफाइड योगा टीचर हैं, सर्टिफाइड फिटनेस ट्रेनर हैं, सर्टिफाइड, और वो वेट लिफ्टिंग के लिए नेशनल स्टेट बड़ी बड़ी ट्रॉफियाँ। मैं कभी कभी मैं जिम जाऊंगी तो वहाँ का मैं ज़रूर बात करके जाऊंगी सर से, और मैं जाके वहाँ का वीडियो बना के आप लोगों को दिखा दूंगी। वो हमारे गुरु, और इतना अच्छा वो ट्रेन करते हैं लोगों को, और पीटी वगैरह करा दे तो कभी मैंने बोल दूँ अगर मैं सर थक गई आज तो मैं आज तो मैं थकी ही नहीं एक्सरसाइज करके, कभी कभी तो वो बोलेंगे कि ठीक है चलो, फिर वो कराते हैं, लेकिन इतना भी नहीं कराते इतना ज़्यादा हमें थका दें। आप कैसे करवा सकती हैं किसी से भी तेरह चौदह किलोमीटर वॉक? तेरह चौदह किलोमीटर वॉक करवाने से पहले आपको इतना पता है, आप जो बोल रही हैं ना सबको वॉक करो, किसी भी टाइम निकल जाओ, किसी भी टाइम करो, आपको खुद को पता है कि वॉक करने के लिए एक बढ़िया ब्रांडेड शूज़ लेना चाहिए जिसके हील्स आपके पैरों का जो शेप होता है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए ताकि आपके पैरों को नुकसान ना पहुँचे। भले आप एक ही जूता रखें, उसे वॉश कर करके पहने, लेकिन आपके पास एक अच्छा जूता होना चाहिए ताकि आपके पैरों को, घुटनों को, इन सबको नुकसान ना पहुँचे। घी ज़रूर होना चाहिए खाने में ताकि घुटनों की ग्रीसिंग हमेशा बनी रहे, फेस पे, बॉडी पे ग्लो आए, बॉडी में स्ट्रेंथ हो। जितने भी डाइटिशियन या जो भी डाइट आपको रेसिपीज़ बताते हैं उन सबको आप देखेंगे कि वो बेशक ऑयल यूज़ नहीं करते हैं, ऑयल की जगह में ऑयल का रिप्लेसमेंट घी लाते हैं। घी क्यों लाते हैं? चीनी का रिप्लेसमेंट गुड़ लाते हैं, गुड़ क्यों लाते हैं? रिप्लेसमेंट लाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि ये छोड़ दो वो छोड़ दो जो आप बोलती हैं। आप खुद हवाई चप्पल पहनकर वॉक करती हैं, आपका वेट कम हो रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन कुछ सालों में आपके घुटने बिल्कुल काम करना बंद कर देंगे, बिल्कुल ही बंद कर देंगे, क्योंकि आपके खुद के लिए भी नुकसान है। मैंने पहले सोचा था कि मैं इस टॉपिक पे ज़रूर वीडियो बनाऊंगी कि कोई भी इनको फॉलो ना करे, कोई भी इनको फॉलो इसलिए ना करे क्योंकि ये इनका खुद का तरीका जो है बिल्कुल गलत है। ये जूते पहनकर कभी वॉक नहीं करती हैं, किसी भी टाइम पर वॉक करने निकल जाती है, किसी भी टाइम पर कोई कैसे वॉक कर सकता है। वॉक करने का एक टाइम होता है, सुबह का किया हुआ वॉक और एक्सरसाइज से वजन घटता है, और शाम के किए हुए वॉक और एक्सरसाइज से आपने जो दिन भर में खाया हुआ है ना वो मैनेज रहता है, वो बढ़ने नहीं देता है। ये है वॉक करने का और एक्सरसाइज करने का तरीका। अगर आप कंटिन्यू वॉक कर रहे हैं और एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपके लिए आधा घंटा से 45 मिनट वॉक और एक्सरसाइज इनफ होता है, रोज़ अगर आप कर रहे हैं तो। इसके लिए मतलब ऐसा नहीं कि फिट रहने के लिए, स्वस्थ रहने के लिए। अगर आप कंपटीशन में नहीं उतरना चाह रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप दो-दो घंटा आप वॉक करें और ये सब करें, लेकिन फिट रहने के लिए और स्वस्थ रहने के लिए बिल्कुल आधे घंटे से 45 मिनट काफ़ी है अगर आप रोज़ कर रहे हैं तो। रोज़ नहीं कर रहे हैं, हफ्ते में एक दो दिन मिस हो भी जा रहा है तो भी आपका 45 मिनट बहुत होता है, इनफ होता है, जो बेसिक वर्कआउट होता है या बेसिक वॉक करना होता है, ठीक है, इतना ही होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता। जितना आप बता रही हैं वो एक्सेस बता रही हैं और आप गलत बता रही हैं। अभी जो जिन फैमिली के साथ हुआ उसका जो भी चला गया वो क्या लौट कर आएगा कभी भी? वो नहीं आएगा। क्या आप जाएंगी उसकी जगह में? नहीं जाएंगी। और आपने जो गलत मैसेज दिया है ना, ये बहुत गलत किया है। आपको तो एक सॉरी वीडियो बनाना चाहिए। अगर उनकी फैमिली आप पर केस कर देगी, क्या आप कभी भी कहती हैं, अपने जब सजेस्ट करती हैं लोगों को और कहती हैं वीडियो बना के दो, वीडियो बना के दो, आप ये कहती हैं कि आप कुछ भी, मैं ऐसा कर रही हूँ, अगर मैं कल को मैं अपना वेट लॉस प्रोग्राम शुरू करूँगी तो मैं तो यही कहूँगी कि मैं ऐसा कर रही हूँ क्योंकि मेरे जो मेरे गुरु हैं उन्होंने या मेरे डाइटिशियन ने जो मुझे सजेस्ट किया वो मैं ऐसा कर रही हूँ। मैं सबसे पहला लाइन यही बोलूँगी, अगर आपको करना है तो आप एक बार डाइटिशियन से ज़रूर एडवाइस लें। और डाइटिशियन भी आपको ऐसे एडवाइस नहीं करती है, डाइटिशियन भी एडवाइस करने से पहले कुछ टेस्ट वगैरह करती है। टेस्ट में जिसमें आपका थायराइड का टेस्ट होता है, शुगर का टेस्ट होता है, आपके हीमोग्लोबिन का टेस्ट होता है, कुछ कुछ ये तीन टेस्ट तो मस्ट होते हैं। जब इतने टेस्ट हो जाते हैं ना, उसके बावजूद बाद आपको आपका स्टेमिना कितना है बॉडी में, उस हिसाब से फिर आपको बताया जाता है कि आपको ये करना है, आपको वो करना है, इस तरह का डाइट फॉलो करना है, उस तरह का डाइट फॉलो करना है। नहीं तो ये जो आप, आपने जो किया है, आपने सरासर गलत किया है। और अगर मैं फ़िटनेस पे बात करने जाऊँ तो मुझे इतनी इतनी जानकारी है कि दो घंटे का वीडियो बन जाए। मैं सच बता रही हूँ, मुझे इतनी जानकारी हो चुकी है फ़िटनेस के मामले में। छोटी मोटी बीमारियाँ ये सब चीज़ मैं, हालांकि मैं खुद अपने ऊपर ध्यान नहीं देती हूँ, इस वजह से इस वक्त मेरी तबीयत खुद ठीक नहीं चल रही है। लेकिन अगर फ़िटनेस के बारे में मैं बात करने जाऊँ तो मैं दो घंटे बात कर सकती हूँ, एकदम आराम से बिना रुके बात कर सकती हूँ। मुझे इतनी जानकारी हो चुकी है। तो आपने जो किया है वो बिल्कुल गलत किया है। आपको लोग कैसे फॉलो कर सकते हैं, अगर कोई भी जिन चीज़ तक भी, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लोगों तक इनकी बात पहुंचनी चाहिए। और जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर मेरी बातें अच्छी लगी हो, मेरे वीडियो से थोड़ी भी जानकारी मिली हो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।